Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं एक और वैकेंसी की नोटिफिकेशन के साथ हम यहाँ पर आ चुके हैं। एक और नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी यहाँ पर आप लोगों के लिए जारी कर दी गई है। तो फ्रेंड्स, MP staff nurse की एक और वैकेंसी यहाँ पर आप सभी कैंडिडेट्स के लिए जारी कर दी गई है। तो फ्रेंड्स, ये वैकेंसी कहाँ से जारी की गई है, इसकी क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, एज लिमिट क्या रखी गई है, कौन-कौन अप्लाई कर सकता है, इसके साथ साथ कब तक इसको अप्लाई करना, लास्ट डेट क्या रहेगी, इसकी पूरी जानकारी आपको हम यहाँ इस वीडियो में प्रोवाइड करने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहें और अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और नीचे दिए गए रेड बटन से सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलते हैं फ्रेंड्स डायरेक्टली अपडेट पे, देखते हैं वैकेंसी कहाँ से जारी की गई है। तो सबसे पहले ये देख सकते हैं वैकेंसी कहाँ से जारी की गई है। कार्यालय अधिष्ठाता बिरसा मुंडा शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय एवं चिकित्सालय शहडोल मध्य प्रदेश। तो जीएमसी शहडोल से ये वैकेंसी आप लोगों के लिए जारी कर दी गई है। जीएमसी शहडोल से वैकेंसी जो जारी की गई है, कौन सी वैकेंसी है? StaffNurse यानी कि नर्सिंग ऑफिसर की वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है। तो आप सभी के लिए यहाँ पे वैकेंसी आ चुकी है। अभी वैकेंसी की जो नोटिफिकेशन नंबर है आप यहाँ पे देख सकते हैं दिया गया है 5061। डेट आप देख सकते हैं वैकेंसी कब जारी की, 11/9/2024 को। ऊपर दिया गया है बीएससी नर्सिंग उत्तीर्ण अनुबंधित बॉन्डेड छात्राओं हेतु विज्ञप्ति सूचना। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले बता दिया ये जो वैकेंसी रहने वाली है बीएससी नर्सिंग उत्तीर्ण जो अनुबंधित बॉन्डेड छात्राएं हैं उनके लिए भी नोटिफिकेशन निकाली गई है। तो यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि मध्य प्रदेश शासन चिकित्सा शिक्षा विभाग भोपाल का पत्र क्रमांक संख्या इतना, डेट इतने एवं संचालनालय चिकित्सा शिक्षा <clears throat> Bhopal के पत्र क्रमांक संख्या इतना, डेट इतने के परिपालन में शैक्षणिक सत्र 2018-19 में मध्य प्रदेश स्वशासी चिकित्सा महाविद्यालय से बीएससी नर्सिंग उत्तीर्ण अनुबंधित छात्राओं की नियुक्ति के संबंध में प्राप्त दिशा निर्देशानुसार मध्य प्रदेश स्वशासी चिकित्सा महाविद्यालय चिकित्सकीय सेवा आदर्श नियम <clears throat> 2018 के अंतर्गत बिरसा मुंडा शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय शहडोल में परिचारिका संवर्ग नर्सिंग ऑफिसर के रिक्त पदों पर निर्धारित शर्तों के अधीन आवेदन पत्र आमंत्रित किए जाते हैं। तो यहाँ पे जो वैकेंसी निकाली गई है आप देख सकते हैं जीएमसी शहडोल के अंतर्गत ये वैकेंसी आप लोगों के लिए निकाली गई है। और ये जो वैकेंसी निकाली गई है बीएससी नर्सिंग उत्तीर्ण अनुबंधित छात्राओं के लिए निकाली गई हैं।
अब ये जो वैकेंसी निकाली गई है इसकी डिटेल नीचे दी गई है। यहाँ पे लिखा हुआ कि आवेदन की जो अंतिम तिथि रखी गई है दिनांक बारह नौ दो हज़ार चौबीस से इक्कीस नौ दो हज़ार चौबीस शाम पाँच बजे तक निर्धारित की गई। इसके उपरांत प्राप्त आवेदनों पर विचार नहीं किया जाएगा। अब ये ऑनलाइन है या ऑफलाइन रहेगा इसकी इन्फॉर्मेशन अभी आपको हम आगे देने वाले हैं। तो यहाँ पे लास्ट डेट आपको जो बताई गई बारह नौ से लेकर इक्कीस नौ दो हज़ार चौबीस तक आप यहाँ पर शाम के पाँच तक अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद किसी भी प्रकार के आवेदन पर विचार नहीं किया जाएगा। अब ये जो विज्ञप्ति है केवल शैक्षणिक सत्र अट्ठारह उन्नीस में अनुबंधित बांडेड छात्राओं हेतु ही मान्य होंगी और जो अट्ठारह उन्नीस में उत्तीर्ण अनुबंधित छात्राएं हैं उनके लिए ही वैकेंसी मान्य होगी। अब पद नाम यहाँ पे देख सकते हैं नर्सिंग ऑफिसर, सीधी भर्ती है तो पद संख्या ट्वेंटी थ्री यानी कि तेईस पदों के लिए वैकेंसी यहाँ पे जारी की गई है। तेईस पद इसमें रहने वाले हैं। कैटेगरी वाइज यहाँ पे देख लें तो यूआर में यानी कि अनारक्षित में सात पद हैं, एक सात ओपन के हैं, एक महिला का है। ईडब्ल्यूएस के लिए चार वैकेंसी है ओपन में, एक फीमेल के लिए है। अनुसूचित जाति में एक है और अनुसूचित जनजाति में तीन है। पिछड़ा वर्ग में पांच वैकेंसी यहाँ पे रहने वाली है और एक महिला कैटेगरी के लिए है। टोटल बीस वैकेंसी जो है ओपन कैटेगरी में है और तीन जो है फीमेल कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व्ड हैं। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं अर्हताएँ दी गई हैं, यानी कि क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली, तो क्वालिफिकेशन जो आपकी रहेगी नर्सिंग ऑफिसर की रहेगी, अट्ठारह वर्ष एज लिमिट रखी गई है मिनिमम। इसके साथ साथ क्वालिफिकेशन जो रहेगी आप देख सकते हैं अभ्यर्थी अनिवार्य रूप से भौतिक शास्त्र, रसायन शास्त्र और जीव विज्ञान के साथ टेन प्लस टू शिक्षा पद्धति से बारहवीं परीक्षा उत्तीर्ण होना चाहिए, यानी कि आपका जो है ट्वेल्थ क्वालिफाई होना चाहिए फिजिक्स केमिस्ट्री बायो से, पीसीबी से। उसके साथ साथ में बीएससी नर्सिंग अथवा जनरल नर्सिंग एवं ज्येष्ठ प्रसूति विज्ञान प्रशिक्षित होना चाहिए, यानी कि आपने बीएससी नर्सिंग या जीएनएम आपका कंप्लीट होना चाहिए, ठीक है। इसके साथ साथ मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिल में पंजीकृत परिचायिका यानी कि आपका मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिल का आपके पास रजिस्ट्रेशन होना जरूरी है, लाइव रजिस्ट्रेशन आपके पास होना ज़रूरी है। इसका जो दिशा निर्देश दिए गए उसको एक बार रीड कर लें। जो नियुक्ति होगी प्रथम तीन माह के लिए दस हज़ार रुपये आपको मिलेगा। उसके बाद तीन माह पश्चात आपका यहाँ पे एक एग्ज़ाम लिया जाएगा। एग्ज़ाम क्वालिफाई करने के बाद आपको यहाँ पर परमानेंट के लिए जो है नियमित स्थापना में नियुक्त किया जाएगा। तो ये तो हो गया पहला नियम। उसके बाद जो पदों की संख्या उसको नियमानुसार घटाया या बढ़ाया जा सकता है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि के बारे में एक और सबसे खास इन्फॉर्मेशन जो यहाँ दी गई है वो यहाँ पे दी गई है। जो आवेदन भेजना है कहाँ भेजना है, कार्यालय अधिष्ठाता बिरसा मुंडा शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय, कुदरी रोड, चांपा, शहडोल, मध्य प्रदेश, पिन four eight four zero zero one. ये जो है इस एड्रेस पे आपको आवेदन भेजना है।
अभी बीएससी नर्सिंग उत्तीर्ण अनुबंधित छात्राओं के पद हेतु आवेदन पत्र दिनांक बारह नौ दो हज़ार चौबीस से इक्कीस नौ दो हज़ार चौबीस सायं पाँच बजे तक केवल व्यक्तिगत रूप से, अब यहाँ पे देख सकते हैं केवल व्यक्तिगत रूप से एवं डाक के माध्यम से जमा किए जाएंगे। तो यहाँ पे आपको फॉर्म जो है या तो आप जाके वहाँ पे खुद से जमा करें या फिर डाक से के माध्यम से जमा करें। निर्धारित तिथि के पश्चात प्राप्त होने वाले आवेदनों पर विचार नहीं किया जाएगा, जिसकी जिम्मेदारी स्वयं आवेदक की होगी। तो यहाँ पे जो आपको आवेदन फॉर्म भरना वो तो या तो आप सेल्फ जाके जमा करें या फिर डाक के माध्यम से जमा करें, पोस्ट, पोस्ट ऑफिस के माध्यम से भेज सकते हैं। उसके बाद जो अन्य शर्तें हैं, किसी प्रकार का कोई यात्रा भत्ता आपको दस्तावेज सत्यापन के लिए जब बुलाया जाएगा तो उसका कोई भी यात्रा भत्ता संस्था की तरफ से नहीं दिया जाएगा। एज लिमिट के बारे में यहाँ पे आपको बता दिया गया है, एज लिमिट एक बार देख लें। उसके बाद यहाँ पे जो भी आपका आरक्षण जो मिलेगा वो अगर आप मध्य प्रदेश के मूल निवासी हैं तभी आपको आरक्षण दिया जाएगा। ये सारी चीज़ें यहाँ पे दी गई हैं, इसको भी एक बार देख लें। यदि आप किसी संस्था में कार्यरत हैं, शासकीय या अर्धशासकीय संस्था में कार्यरत हैं पहले से, तो उस, उसे आवेदन के समय ही नियोक्ता का अनापत्ति प्रमाण पत्र एवं अन्य अभ्यर्थियों को रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन प्रस्तुत करना अनिवार्य होगा। तो अगर आप किसी शासकीय या अर्धशासकीय कार्यालय में कार्यरत हैं तो वहाँ से आपको एनओसी लेनी पड़ेगी। और इसके अलावा अन्य जो कैंडिडेट हैं उनको रोजगार कार्यालय में जीवित पंजीयन आपका, यानी कि रोजगार कार्यालय में अगर आपका लाइव रजिस्ट्रेशन हो वो आपको देना होगा। ठीक है, तो यहाँ पे ये चीज़ें दी गई हैं। चयनित प्रत्याशी की नियुक्ति पुलिस वेरिफिकेशन में उपयुक्त पाए जाने की, यानी यह आपका पुलिस वेरिफिकेशन भी कराया जाएगा। तो ये सारी डिटेल्स यहाँ पे दी गई हैं। फॉर्म फिल करने से पहले एक बार इन जितने भी डिटेल्स दिए गए एक एक पॉइंट पढ़ लें, क्योंकि हम अगर डिटेल में बताएंगे तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए हम शॉर्ट में ही वीडियो बताएंगे। तो एक बार फॉर्म फिल करने से पहले इसको पढ़ जरूर लेंगे, कहाँ से मिलेगा ये डिटेल, मैं इसकी इन्फॉर्मेशन भी आपको आगे दूंगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं आवेदन पत्र का प्रारूप यहाँ पे दिया गया है। आप आवेदन पत्र इसको डाउनलोड कर लें, इसको फिल करके जो है जो ऊपर एड्रेस बताया था उस पर जो है भेज दें। और उसके साथ साथ यहाँ पे देख सकते हैं जो भी डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने हैं लगने उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दी गई है। अनुबंध की छायाप्रति लगनी है, ठीक है, दसवीं की मार्कशीट, बारहवीं की मार्कशीट और सर्टिफिकेट वगैरह, बीएससी नर्सिंग हेतु कॉलेज अलॉटमेंट की छायाप्रति, बीएससी नर्सिंग परीक्षा के समस्त सेमेस्टरों की या वर्षों की अंक सूची, स्वप्रमाणित छायाप्रति है ना। इसके साथ साथ आधार कार्ड की छायाप्रति, सक्षम अधिकारी द्वारा मूल निवास प्रमाण पत्र का, ये सारी चीज़ें यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको आपको यहाँ पे देना होगा। अनुभव प्रमाण पत्र की स्वप्रमाणित छायाप्रति, जीवित रोजगार पंजीयन, मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिल का रजिस्ट्रेशन, दो पासपोर्ट साइज फोटो, ये सब यहाँ पे दिया गया। उसके बाद आवेदक का पूरा नाम और घोषणा पत्र यहाँ पे फिल करके ऊपर जो मैंने एड्रेस बताया था उस एड्रेस पे आपको भेज देना है।
<clears throat> तो एक बार एड्रेस यहाँ पे एक बार फिर से देख लें। कार्यालय अधिष्ठाता बिरसा मुंडा शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय, Kudri road, Champa, Shahdol, Madhya Pradesh, pin four eight eight sorry four eight four zero zero one, ये इसका पिन है। यहाँ पर आपको आवेदन भेज देना है। स्पीड पोस्ट या आप खुद जाके वहाँ पे सबमिट कर सकते हैं। तो ये तो हो गई वैकेंसी की डिटेल और इन्फॉर्मेशन। इसके अलावा ये आवेदन कहाँ से मिलेगा या फॉर्मेट कहाँ से मिलेगा, इसके लिए आपको जीएमसी शहडोल के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। बिरसा मुंडी बिरसा मुंडा शासकीय चिकित्सा महाविद्यालय शहडोल के ऑफिशियल वेबसाइट पे आएंगे तो ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे दी गई। जैसे इसके ऑफिशियल होम पेज पे आएंगे, लेटेस्ट अपडेट का यहाँ पे आपको कॉलम मिलेगा और यहाँ पे सबसे ऊपर यहाँ पे देख सकते हैं सब्जेक्ट बीएससी नर्सिंग उत्तीर्ण अनुबंधित बांडेड छात्राओं हेतु विज्ञप्ति सूचना यहाँ पे दिया गया है। इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो इसके लिए आपको पीडीएफ डाउनलोड करने का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं पीडीएफ फॉर्मेट यहाँ पे डाउनलोड हो गया है सेम एज it is. तो यही वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन मैंने आपके साथ यहाँ पे शेयर कर दी है। पूरी अपडेट मैंने आपके साथ यहाँ पे शेयर की। नंबर ऑफ वैकेंसी एक बार फिर से कंफर्म करें, तेईस वैकेंसी रहने वाली है। तो जो भी एलिजिबल और इच्छुक छात्राएँ हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।